हेलो my dear friends, सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं विवेक कुमार आप सभी का अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। साथियों मेरे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2021 की आवेदन प्रक्रिया चालू है। आवेदन 10 नवंबर 2021 से शुरू हुए हैं, जो कि अंतिम तिथि 3 अक्टूबर 2021 तक चलेंगे। साथियों मेरे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का Exam Pattern और Syllabus हम इस video में इस बारे में चर्चा करेंगे। कुल 4588 पद होने के लिए होने वाली यह परीक्षा, जिसका कि आवेदन प्रक्रिया 10 नवंबर 2021 को शुरू हुई है और 3 दिसंबर 2021 तक चलेगी। साथियों video में बात करते हैं Exam Pattern. Rajasthan police constable के लिए इस बार Exam Pattern क्या है, और साथ ही साथ हम बात करेंगे एग्जाम सिलेबस की, जो लिखित परीक्षा है उसके लिए सिलेबस क्या गया है। साथियों Exam Pattern के अकॉर्डिंग राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के पेपर को चार भागों में डिवाइड किया गया है, यानी कि चार पार्ट है। पहला पार्ट है reasoning and reasoning ability and computer, दूसरा है general knowledge, general science, social science and current affairs, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स। तीसरा पार्ट है crime against women and children and legal provisions and information about rules, महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराध और कानूनी प्रावधान और नियमों के बारे में जानकारी। और चौथा पार्ट है history, culture, art, geography, political and economics status of Rajasthan, Rajasthan का इतिहास, संस्कृति, कला, भूगोल, राजनीति और आर्थिक स्थिति। साथियों मेरे कुल 150 क्वेश्चन आपको इस पेपर में मिलेंगे और कितने नंबर के? 150 नंबर के। साथियों reasoning and reasoning ability and computer के आपको 60 क्वेश्चन मिलेंगे 60 नंबर के। General knowledge, general science, social science and current affairs के 35 क्वेश्चन मिलेंगे 35 नंबर के। Crime against women and children and legal provision and information about rules, इसके 10 क्वेश्चन मिलेंगे 10 नंबर के। राज history, culture, art, geography, politics and economic status of Rajasthan, इसके आपको 45 क्वेश्चन मिलेंगे 45 नंबर के। इस तरह से कुल 150 क्वेश्चन मिलेंगे 150 नंबर के, यानी कि कुल प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का है। 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स, एक नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन है, चार भागों में डिवाइड किया गया है। साथियों चर्चा करते हैं कि इस बार इस परीक्षा में क्या-क्या बदलाव किए गए। तो इम्पोर्टेंट नोट यह है कि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल जो भर्ती परीक्षा है इसमें इस बार बदलाव हुआ है। पैटर्न में बदलाव क्या हुआ है? पैटर्न बदलाव ये हुआ है कि पिछली बार जब भर्ती परीक्षा हुई थी तो उसमें तीन पार्ट दिए थे, तीनों पार्टों को अलग-अलग पास करना अनिवार्य था।
परंतु इस बार ऐसा नहीं है। इस बार तीनों पार्टों को जोड़कर मिनिमम क्वालिफिकेशन अंक प्राप्त करने होंगे और इस बार पेपर जो है वो दो घंटे का होगा, यानी कि दो घंटे का आपको समय मिलेगा। 150 क्वेश्चंस, 150 मार्क्स का पेपर और समय आपको 120 मिनट, यानी कि 120 मिनट में 150 क्वेश्चन आपको करने हैं। साथियों, मिनिमम जो क्वालिफिकेशन मार्क है, क्वालिफाइंग मार्क्स अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग रखे गए। तो जनरल और ओबीसी के लिए 40% रखे गए, यानी कि 150 का 40% रखा गया जनरल और ओबीसी के लिए। एससी एसटी के लिए यही क्वालिफिकेशन मार्क्स 36% रखा गया है। कितना रखा गया? 36%। यानी कि जनरल और ओबीसी को 40% मार्क्स लाने, एससी एसटी को 36% लाने और टीएसपी और सहरिया को मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो साथियों, इतने मार्क्स आपको तीनों पार्ट, जो आपके चार पार्ट दिए गए, चारों पार्टों को मिलाकर लाने। पिछली बार के पेपर की तरह नहीं, हर पार्ट को अलग-अलग पास करना जरूरी नहीं है। बात की जाए सर इसके नेगेटिव मार्किंग की, तो 150 प्रश्न है, 150 नंबर का लिखित पेपर है, रिटर्न एग्जाम है, ठीक है। और इस बार नेगेटिव मार्किंग होगी 25%, यानी कि वन फोर्थ, वन बाई फोर। प्रत्येक गलत उत्तर पर एक बटे चार अंक कटेगा। आपके द्वारा प्रत्येक गलत उत्तर देने पर एक बटे चार अंक कटेगा। 150 प्रश्न, 150 नंबर का पेपर, 25% आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगी। साथियों मेरे बात करें इसके फिजिकल टेस्ट की, तो फिजिकल टेस्ट में जो रनिंग है 5 किलोमीटर की दौड़ रखी गई है इस बार। सामान्य कांस्टेबल को 5 किलोमीटर की दौड़ पूरा करने पर 30 नंबर मिलेंगे। ड्राइवर बैंड स्क्वाड को 20 नंबर, कांस्टेबल ड्राइवर के लिए अलग से टेस्ट होगा। साथियों किसके लिए कितना टाइम है रनिंग के लिए, इसकी बात की जाए तो मेल कैंडिडेट पुरुष अभ्यर्थियों के लिए 5 किलोमीटर की दौड़ 25 मिनट में पूरी करना अनिवार्य है। फीमेल कैंडिडेट महिला अभ्यर्थियों के लिए 5 किलोमीटर की दौड़ को 35 मिनट में पूरी करना अनिवार्य है। एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को 5 किलोमीटर की दौड़ 30 मिनट में पूरी करना अनिवार्य है। सहरिया S C S T candidate के लिए 5 किलोमीटर की दौड़ को 30 मिनट में पूरी करना अनिवार्य है। 5 किलोमीटर दौड़ मतलब 5 किलोमीटर डिस्टेंस है, 5 किलोमीटर की दूरी को 30 मिनट में पूरी करना अनिवार्य है। तो साथियों मेरे male candidate, female candidate, ex serviceman candidate, Sahariya S C S T candidate के लिए कितना समय मिलेगा दौड़ पूरी करने के लिए, उसकी जानकारी आपको दी गई है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये था exam pattern Rajasthan police constable का। अब बात करते हैं सिलेबस की। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का सिलेबस क्या है? डिटेल सिलेबस की बात की जाए तो पार्ट 4 भागों में डिवाइड है पेपर।
पहला पार्ट है reasoning and reasoning ability and computer. इसमें शामिल किया गया है दिशा परीक्षण, डायरेक्शन टेस्ट, सादृश्य, श्रृंखला, सीरीज, पहेली परीक्षण, घड़ी, वॉच, कैलेंडर, दर्पण, मिरर इमेज, पासा, क्यूब्स और क्यूब्स, वक्तव्य, निष्कर्ष, तार्किक तर्क, शब्द और पत्र व्यवस्था, वेन आरेख, वेन डायग्राम, रक्त संबंध संबंध, ठीक है। इसके अलावा कोडिंग डिकोडिंग, डेटा व्याख्या, गैर मौखिक तर्क, अंक गणितीय तर्क और विविध तार्किक तर्क। कंप्यूटर में शामिल है कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर का बुनियादी ज्ञान, operating system, networking system, cyber सुरक्षा, MS Office, Microsoft Office, virus, नवीनतम प्रौद्योगिकी आदि। तो यह है reasoning and ability and computer का पार्ट। मैथमेटिक्स भी इसी में शामिल है सर। इसके अलावा दूसरा जो पार्ट है आपका वो है general knowledge, general science, social science and current affairs. सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और करंट अफेयर्स का। इसमें सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा, करंट अफेयर्स, इतिहास, भूगोल, आर्थिक, पंचवर्षीय योजनाएं, कला और संस्कृति, भारतीय राजनीति और शासन, भौतिकी, फिजिक्स, रसायन विज्ञान, केमिस्ट्री, जीव विज्ञान, जूलॉजी, मानव रोग, रोगों से संबंधित सवाल भी आएंगे। प्रसिद्ध व्यक्तित्व, विज्ञान के क्षेत्र में प्रसिद्ध व्यक्तित्व है कौन कौन है, प्रसिद्ध आदमी व्यक्ति कौन है उनके बारे में। खेल, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों के बारे में भी पूछा जाएगा। इसका तीसरा जो पार्ट है वह है crime against women and children and legal provision and information about rules. महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराध और कानूनी प्रावधान और नियम के बारे में जानकारी। इसमें सामाजिक मोर्चे पर जागरूकता से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे। दोषियों, बच्चों और महिलाओं के खिलाफ कानूनी प्रावधान, महिलाओं के खिलाफ अपराध से संबंधित सुरक्षा उपायों के बारे में पूछा जाएगा और विभिन्न कानूनी अधिनियम और बच्चे इनके बारे में पूछा जाएगा। इसका चौथा पार्ट जो है history, culture, art, geography, politics and economic status of Rajasthan, यानी कि राजस्थान का इतिहास, संस्कृति, कला, भूगोल, राजनीति और आर्थिक स्थिति। इसमें से 45 क्वेश्चन आएंगे। 45 क्वेश्चन में राजनीति राजस्थान की, राजस्थान का भूगोल, इतिहास, कला और संस्कृति, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, राजस्थान की संस्कृति और कला, राजस्थान में मेले, राजस्थान के त्यौहार, लोक नृत्य, सीमा शुल्क, महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल, राज्य व्यवस्था, राजस्थान की जलवायु, राजस्थान की नदियाँ, राजस्थान की झीलें और राजस्थान का करंट अफेयर और विविध पूछा जाएगा। साथियों मेरे, पेपर में क्वेश्चंस का लेवल ट्वेल्थ तक का होगा, यानी कि भर्ती प्रक्रिया के लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं रखी गई है, ट्वेल्थ रखी गई है, तो ट्वेल्थ तक का लेवल का आपका क्वेश्चंस मिलेंगे। मेरे प्यारे साथियों, तैयारी अपनी जारी रखें, सुचारू रूप से करते रहें और 4588 जो कांस्टेबल की भर्ती है उनमें एक नाम अपना भी जोड़ लें। तो साथियों, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thanks for watching this video. और साथ ही मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक बार हमारे यूट्यूब चैनल है छोटा सा UV Competition से इसको सब्सक्राइब करें। हमारे साथ इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी जुड़े। और साथ ही वीडियो अच्छा लगा है तो एक बार लाइक बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन का बटन जरूर दबाएं, बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thank you so much, धन्यवाद। मिलता हूँ कंप्लीट वीडियो लेकर, शुरू से लेकर आखिरी का, यानी कि कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया शुरू होने से लेकर कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया के syllabus, selection process, pattern, exam pattern, exam syllabus और कब से एग्जाम फॉर्म शुरू हुआ, सारे के सारे डिटेल लेकर, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या एज रिक्वायर्ड है, इन सब का वीडियो लेकर मैं उपस्थित होता हूं आपके सामने। Thank you so much, धन्यवाद। मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ अपने।